हेलो वेलकम वेक दोस्तों वाई अनेदर वीडियो और आज की जो वीडियो है उसमें हम दिखाएंगे कि आपको एक नई ग्रीड जिस पे मैंने साथ पहले चैनल पर अपलोड नहीं किया है अमेरिकन पिढूल या इसकी किया बट आज मैं आप दिखाऊंगा अमेरिकन बुली ठीक है तो जिसके पास भी अमेरिकन पूली है ये वीडियो उनके बहुत काम क्योंने वाली है और वह चीज मैं बताऊंगा आपको आपको आपके काम होने वाली है कैसे अगर आपने एक बुली पपी लिया है तो आगे कैसे उसके साथ रहना है वह चीज आपको पता जिसके करल आघ्स्कि 잘 उसके लिजेकों समाजते हो उसके बारे उसके काम करते हो कैसे भिफ सब्सके करना गई पिर और पर यहीं मुदूर अगर चीजे बाते होती रहें इसका नाम है जॉड़न जॉड़न है तो यह देखने में इतना सांत और यह रख रहा है यह मस्कुलर डॉग कोटे से एकदम कॉम्पेक्ट साइज के डॉग होती है ठीक है यह देखिएगा यह इन्हें जो कैमरा में जो सूट कर रहे हैं उनको पता है क्या है कि अलट हो जाता है तुर ही नहीं है ठीक है बाकी इसके वारे हैं बहुत सारे ऐसे मित हैं कि यह बहुत डेंजरस ब्रीड है बहुत ऐसी है बट ऐसा नहीं है ठीक है हम लोगों के दिमाग में बचीज डाल दी गई है और क्या है बट हाँ वो उस लायक है कि अगर वो यह अटेक करेगा तो उस तरीक हो जान फोली ले सकता है तो वो नेचर करता है उसके बॉड़ी टेक्चर की ऊपर को शिट्जु डॉग पाला है आपको बहुत डेंजुरस है वो गुस्सा पूरा करेगा काटेगा उतना ही तो काट सकता है जितना उसकी अब इसकी तरफ ध्यान देते हैं सबसे पहले इसका ज इसकी जो ग्रेफ होती है बहुत ज्याद होती है चीजों को पकड़ने की ठीक है विडबोवा है ठीक है तो इसमें आप देख रहा है कि मस्कुलर है पूरा बॉड़ी का इनका वेट बहुत होता है जरा से डॉक का पूरा थोस्ट डॉग होते है पुरी तरीके से और बॉड कर देंगे चीजों को मैं इतना लंबा इसलिए खीच रहा हूं वीडियो तो कि अगर आप बुली लेकर आएं डॉग और आपको नेचर का नहीं पता है ठीक है तो आपको हामफुल हो सकता है वो चीज ठीक है तो उससे कैसे हैंडल करना है और आगर आपको तरीके पता है त ही कizzard अब यह इसकी गरिब इसका मुद का इसलियु रहा हूँ इस तरीके से इसलियु इस तरेके से मूँ ऐसा मुठ चिरा उगा दक नो इसलियु खुला इसलियु और उसकर लाग ओनौ यहुए ग। जिसल जितना बुस्सा दिलाएंगे खीचेंगे चीज़ों और वह टाइट होती जाएगी हुग्रेप उसके उसमें हो भी कुछ नहीं कर सकता है वह दो हो जाता है और गुस्से में यह भी नहीं होटता कहांगे भी जैसी जैसे इसका गुस्सा सांत होगा तो वैसी वैसी जो जो आपने आपी छूट जाता है ठीक है लॉक बंद हो जाएगा तो इसको प्यार से टेगल कर सकते हो आप जितना जबही अपने देखा हूँ बुली या पिट बुल की फाइट फाइट जो हो जाती है ठीक है और वह क्या करते है लोग कि इनको डंडे से मारते हैं तो उससे मे तो वो और ज्यादा जो होता है उसका लॉक होता चल आता है इस बज़े से वो खुलता नहीं है उसमें आप यूज कर सकते हैं जैसे की पानी डाल दिया उसके उपर ठीक है उसका ध्यान भटका दिया कुछ ऐसी चीज होती है ठीक उसको रिलेक्स कराओ क्यों कि वो जितना खी देते हैं ठीक है वो चीज काम आती है और यह तो बड़े की बात होगी वाट इसको यह नेचर डेवलप ना हो इसको बदनाम है कि बहुत ज़्यादा अटेकिंग होते हैं बच्चों को हाम करते हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है बच्चे बच्चों के साथ यह देखिए कम ठीक है और बहुत जादा लॉयल ब्रीड भी मानी जाती है अचानक अटैक नहीं करते हैं बट क्या कुछ ना कुछ ऐसा रीजन होता है जो मिस्काइड हो जाते हैं इस बज़े से कुछ पिटबॉल जैसी ब्रीड है उनको भी आपने देखा होगा बीच में लखनों में केस ह हुआ था तो कि वह डॉब इसमें बहुत बुरी तरीके से उसको मार दिया था अपने जो ऑनर की मदर घूटी के वह तरीके से चबाता है शना कुछ रहा होता है हमारा हम जिसको समझ नहीं पाते हैं ठीक बहुत देर से अगर यह ब्रीड ऐसी है कि बरदास नहीं करते तक ज हो सकता है कि जब आप उसके टाइम से वेटाइं खाना दो उसको भूग बहुत लग रही हो आए तो गुस्सा करते आप पर आप कहां चले गए तो इनके अंदर इतना सेंस होता है ठीक है चीज़ों को पता है कि जीना कैसे हमें तो कैसे चीज़े खानी ही होती है जानते है तो यह तो इसके नेचर के वारे में हो गई जैसे डॉग सारी जो मैंने बताई तो मगर इसके साथ रहना कैसा है जब आप लेके आते हो चोटा तो बुली का तो उनके इनको ना ऐसे डॉक्स को स्टार्टिंग से आपका और इनकी लाइफ में बहुत ज्यादा होने अब बता ठीक है जैसे की खाना खिला रहे हो ठीक है तो खाना खिलाओ बैटके खिलाओ हास से बीच-बीच में उसको मत खाने में हाट डालते रहो जिसी अचानक से कभी-ख़ी क्या हुता है यह बहुत है क्रैसे वह जाती आस पास से गुज़नना भी दुस्वार कर देती आप खाने के पास नहीं जा सकते बट इसकी आदत मिले कि आओ इसका खाना है आप चूँ रहे हो खाव बीटा फिर आप बैट रहे हो ठीक है जितनी दिर खा रहा है वैसी डाल के छोड़ दिया ठीक है और बरतन उठाया तो लेकर आदे खाते हुए से यह चीज़े बिलकु तो उसको चीज़े नहीं खाया तो बैड इमपक्ट जाता है कि यह तो मेरा खाना चीन के ले जाएंगे तो यहां सर पे से रहो गरदन के पास आपको सहलाना आ ठीक है चेस्ट पे-स लाते रहो ठीक है लेटा जए तो तीन महिने का जब आफो दो महीने का तब तब चीज़े चीज़े स्टार्ट कर देनी चाहिए नो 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 सब सिट जब भी कोई चीज पकड़ रहा है तो इसको सबसे ग्रिप टाइट वाली पकड़ने वाली चीज़े जैसे पकड़ लिया लीव इस कमांड पर बहुत जोर देना है ठीक है चीज़ों को पकड़े और चीज़ों पर जादा हमें काम करना होता है यह इसको पता कैसे खोलना है तो बहुत समझ होती इंटेलिज़ेंट को नॉर्मली अप ऐसा करते हो नहीं देखोगे इंट जिए बंद कर दोगे तो कैसे उस जगए से निकल के आना यह बखो भी जानते है ठीक है हर चीज को इसको आप बीच में रख सकते हो जैसे जरूर निए कि बहुत सारे लोग रख सकते हैं बच्चों को लोग रिकमेंड नहीं करते हैं बट क्या है आपको गाइडेंस प्रॉपर मिलती रहने चाहिए चीज की कैसे इनको हैंडल करना है डॉक्स को किसी एक्सपर्ट की ट्रेनर परकि आप गाइडेंस नहीं डॉग को पाले और पूरे इसके नेचर को समझे समय समय पर कोई ऐसा को इसका टीचर हायर कर लें एक ट्रेनर जो इसकी साइकलोजी को समझता हो अच्छे तरीके से वह आपको गाइड कर सके तो कि जब भी कुछ करेगा तो एक ऐसा नहीं को ट है तो इसको गाइड कर दिया तो यह एक राइट पैट कीपिंग का तरीका बन जाता है तो वह हम लोग अपने चैनल के तुरू सिखाते हैं जैसा कि आप देख रहा है स्मार्ट डॉक ट्रेनिंग के साथ मिलके आपने डॉक को स्मार्ट कैसे बनाए स्मार्ट पैट कैसे गर तो वह आप हमसे जुड़के कर सकते हो अगरा पर्सनल हमारी गाइडेंस भी चाह रहे हो तो में अच्छी चीज और है इस वीडियो के तुरू मैं पहली बार आपको ऐसा बता रहा हूं कि लोग बहुत सारी क्वेरी जाती है कि हमें भी एक ट्रेनर वनना है प्रोफेशनल बनना है मुझे तो उसकी भी हम डिटेल्स आपको दे देंगे ठीके पूरे ओनलाइन कोर्से रहते हैं बागी डिटेल्स आपको मिल जैसा कि जनरली यह बहुत ज्यादा ब्रीड होती है इसके अंदर एक प्रॉब्लम आती है टेरेटरी एग्रेशन इसमें क्या कि अपनी ट दॉसरा यह एक लिट बहुत अच्छे होती है इनकी जंप बगएरा बहुत अच्छी होती है तो आप उस चीज के लिए प्रॉपर इनकी अगर एनर्जी वन डेली कर रहा है तो इसके अंदर नहीं आता है इसके लिए आप इसको वाक करा सकते हो ठीक है डिस्प्लेन में हमे लेब्रा की तरह इसको रख लें तो उससे थोड़े बहतर तरीके इसके अलग होने चाहिए आपको बहुत ज्यादा फिट रहना पड़ेगा इसके साथ टाइम देना पड़ेगा लेब्रड और या दूसरी ब्रीड कि नहीं आज नहीं आपको डेली वाक पे लेके जाना है लिए अगर घर में ट्रेड मेल है तो उस पर रनिंग करवाईए ठीक है आप साइकल के साथ में इसको साथ में रन करवा सकते यह सारी चीज़ है वह जरूरी है ठीक है तो इस तरीके से अगर आप इन डॉक को रखोगे तो आई आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी और आपकी मदद करेंगी ठीक है बहुत ज्यादा ठीक है अगर आप पैट कीपिंग कर रहे हैं एक इस अमेरिकन बुली की ठीक है तो मेरा यही मकसद है कि आपको अच्छे से गाइड कर पाऊं और इसी तरीकी की और वीडियो के लिए मैंने चैनल पे बने रहेगा और मिलते है नेक्स वीडियो तब तक के लिए बाइज चैनल